सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बड़े ही आसानी से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों आज हम टीचिंग एप्टीट्यूड में type of evaluation system in teaching aptitude करेंगे। ये जो टॉपिक है दोस्तों बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसमें से हर बार क्वेश्चन डेफिनेटली आता ही आता है। तो ये जो टॉपिक हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों हमने N T A U G C NET दिसंबर दो हज़ार उन्नीस एग्ज़ाम के लिए एक पेड व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है। इस ग्रुप में हम आपको दोस्तों सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी करवाएंगे। इस ग्रुप में आपको हर रोज़ दो वीडियो मिलेगी। सुबह की जो वीडियो होगी वो थ्योरेटिकल होगी और शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताएंगे और उनका मॉक टेस्ट भी लेंगे। इस ग्रुप में आपको दोस्तों दस यूनिट के पी डी एफ स्टडी notes दिए जाएंगे। इसके अलावा आपको दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक topic wise old paper P D F दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर यूनिट में मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन की पी डी एफ दी जाएगी। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
दोस्तों टाइप ऑफ Evaluation System को समझने से पहले हम जान लेते हैं कि असेसमेंट और इवैल्यूएशन क्या होता है। इसमें से भी क्वेश्चन आए हैं दोस्तों, ये बेसिक चीज़ें ये हमें पता होना ज़रूरी है। अब देखिए असेसमेंट क्या होता है। Assessment is the systematic process of documenting and using empirical data on the knowledge, idea, skill, attitude and belief. इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर हम स्टूडेंट के अनुभव, उसके क्या क्या अनुभव है, पीछे का क्या एक्सपीरियंस रहा है, उसके विचार क्या थिंकिंग है, उसका एटीट्यूड क्या है, उसको क्या नॉलेज है, तो ये सारी चीज़ें हम देखने की कोशिश करते हैं और तब हम देखते हैं कि बच्चा आगे क्या सीख सकता है और बच्चे में क्या कमियां हैं। ये सारी चीज़ें हम उसके अंदर टाइम टू टाइम देखते हैं। लेकिन जो हमारा Evaluation System है दोस्तों, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर हम मुख्य रूप से यह देखने की कोशिश करते हैं कि बच्चे ने क्या सीखा है। इसके लिए हम टेस्ट, ग्रेड और परफॉर्मेंस इत्यादि का उपयोग करते हैं। इसके अंदर हम ये नहीं देखते कि बच्चे के विचार क्या है, बच्चे के एटीट्यूड क्या है, नहीं, हम इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं देखते। इसके अंदर हम लास्ट में एग्ज़ाम लेते हैं और एग्ज़ाम में देखते हैं कि बच्चे के सौ नंबर में से कितने आए हैं, या ग्रेड है, ग्रेड कितनी आई है, A grade, B grade, C grade, क्या ग्रेड आई है, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं। और इसके अंदर एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। सर्टिफिकेट के अंदर पूरी उसका यानी कि क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव डाटा होता है, सॉरी, उसके अंदर हम उसको अंक देते हैं। तो ये दोनों में फ़र्क है, यानी कि जो असेसमेंट है उसके अंदर हम क्या बात करते हैं, विचारों की बात करते हैं, उसके एटीट्यूड की बात करते हैं, लेकिन Evaluation System के अंदर हम उसके अंक की बात करते हैं, उसकी ग्रेड की बात करते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान में होनी चाहिए। और शिक्षा में सबसे पहले असेसमेंट आता है और उसके बाद में इवैल्यूएशन आता है। यानी कि सबसे पहले हम देखते हैं कि बच्चे का हाव भाव क्या है, बच्चा किस तरीके से सीख रहा है, उसके इमोशन वगैरह को देखा जाता है, उसके बाद उसके अंकों को देखा जाता है। ठीक है, और अब देखते हैं कि इसके मुख्य मुख्य रूप से क्या क्या डिफरेंस हो सकते हैं असेसमेंट और इवैल्यूएशन के अंदर।
अब देखिए असेसमेंट है वो ऑन गोइंग है, ये कंटिन्यूसली चलती रहती है। हम दूसरे महीने तीसरे महीने हम टाइम टू टाइम देखते रहते हैं, जब क्लास में जाते हैं भाई ये बच्चा कैसे परफॉर्म कर रहा है, क्या कर रहा है, इसके बोलने का स्वभाव क्या है, ये सारी चीज़ें ये ऑन गोइंग है। और ये प्रोवाइड क्लोजर, ये क्या है कि क्लोजर देता है, यानी कि ये अंत में होता है और ये पॉजिटिव होता है। इसके अंदर हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि बच्चे में क्या पॉजिटिव बदलाव आया है, उसको पॉजिटिव करने की हम कोशिश करते हैं। लेकिन ये जो होता है it is judgemental, इसके अंदर हम जज करते हैं फाइनली भाई इसके मार्क्स दस आए तो ये फेल हो गया, बस हम वहाँ पे उसको फेल कर देते हैं। लेकिन असेसमेंट के अंदर क्या होता है कि अगर किसी बच्चे में कोई कमी पाई जाती है तो हम उसे सुधारने की कोशिश करते हैं, उसको हम रिजेक्ट नहीं कर देते उस टाइम, उसको इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करते हैं, उसमें पॉजिटिव बदलाव लाने की कोशिश की जाती है। ये प्रोवाइड फीडबैक, इसके अंदर फीडबैक दिया जाता है असेसमेंट के अंदर। जैसे कि कोई बच्चा है गुस्से से बोल रहा है तो हम उसके माता पिता को बताएंगे, अगर अच्छे से नहीं रह रहा है और उसके विचार सही नहीं है तो हम फीडबैक देंगे, उसके माँ बाप को देंगे, प्रिंसिपल को देंगे। लेकिन इसके अंदर इवैल्यूएशन के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हम फाइनली मार्क्स दिखाते हैं कि आपके बच्चे के पंद्रह मार्क आए हैं, बीस मार्क आए हैं, अब आप जो चाहे वो कर सकते हैं। उसके अंदर हम फीडबैक नहीं देते, उसके अंदर हम सर्टिफिकेट देते हैं। It is a qualitative, इसके अंदर अब देखिए इसके अंदर हम क्वालिटी की बात करते हैं, उसकी भावनाओं की बात करते हैं। लेकिन ये क्या होता है, इसके अंदर क्वांटिटी की बात करते हैं, भाई बच्चे के कितने नंबर आए हैं, ठीक है। और आगे देखते हैं कि एक मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये ध्यान देने वाली है, it has diagnostic, formative, summative, ये तीनों तरह का हो सकता है, यानी कि नैदानिक। डायग्नोस्टिक का मतलब है कि अगर किसी बच्चे में कोई कमी पाई जाती है तो उसका उपचार किया जाता है, उसको ठीक करने की कोशिश की जाती है। फॉर्मेटिव और सुमेटिव, फॉर्मेटिव यानी कि जो कंटिन्यूस चलने वाली भी होती है, यानी कि समय समय पर करते हैं। और सुमेटिव क्या होती है कि जो समरी लास्ट के अंदर जो एग्जाम लिया जाता है उसे हम सुमेटिव कहते हैं। तो जो हमारी असेसमेंट होती है वो तीनों तरह की हो सकती है, डायग्नोस्टिक हो सकती है, फॉर्मेटिव हो सकती है, सुमेटिव हो सकती है। लेकिन जो हमारी इवैल्यूएशन होती है ये ओनली सुमेटिव होती है, यानी कि इसमें एज ए समरी हम रिजल्ट निकालते हैं। यह हम शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए समय समय पर करते रहते हैं। लेकिन इवैल्यूएशन होता है इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसको हम आखिर में करते हैं और देखते हैं कि बच्चे ने क्या सीखा है। तो ये इनके अंदर मेन डिफरेंस है, ये चीज़ों आप ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों पहले आया है तो ये आप ध्यान में रख लेना, हो सकता है अब की बार इनमें से कोई एक क्वेश्चन दे दे, ये तीन चार ऑप्शन दे दे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं कि टाइप ऑफ इवैल्यूएशन, कितने तरह की इवैल्यूएशन होती है। यहाँ पे हमने टाइप लिखे हुए हैं, हिंदी में भी लिखे हुए हैं, और अब हम इनको आसानी से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला आता है दोस्तों हमारे पास कंटिन्यूस कंप्रीहेंसिव इवैल्यूएशन। अगर इसको हम हिंदी में कहते तो कहें तो इसका मतलब है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन होता है। यहाँ पे मैं हिंदी में लिखना भूल गया।
और मैं कहूँ आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इंग्लिश में याद करने की कोशिश करना, क्योंकि हिंदी के जो मीनिंग है, जो शब्द वो थोड़े चेंज हो जाते हैं, वो हम समझ नहीं पाते और फिर कहेंगे कि सर आपने तो ये हमें पढ़ाया नहीं, तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप ज़्यादा कोशिश कीजिए इंग्लिश में याद रखने की किसको क्या कहते हैं। अब देखिए इसके अंदर एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊं कि continuous comprehensive evaluation is a evaluation system newly introduced by Central Board of Education, uh, Central Board of। अब देखिए इसके अंदर मेन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है मैं आपको बता दूं। Continuous and comprehensive evaluation is a education system newly introduced by Central Board of Secondary Education, यानी कि ये सी बी एस ई के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया एक नया कॉन्सेप्ट है। तो इसमें से ये क्वेश्चन आया है पहले कि सी बी एस ई के द्वारा क्या इंट्रोड्यूस किया गया है। और इसके अंदर क्या होता है कि सिक्स टू टेंथ क्लास, छठी से दसवीं क्लास तक के बच्चों पे ये लागू होता है। और इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर हम यह C B S E board द्वारा अपनाई गई एक मूल्यांकन प्रणाली है। इस प्रणाली का मुख्य उद्देश्य बच्चों में तनाव को दूर करना है, ये चीज़ भी ध्यान में रखनी। इसमें समय समय पर बच्चे के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन किया जाता है, बच्चा क्या पढ़ रहा है, क्या सीख रहा है, क्या खेल रहा है और क्या किस तरह के वातावरण में रह रहा है, यानी कि इसमें सभी तरह के पहलुओं को देखा जाता है कि बच्चे ने क्या सीखा है, क्या पढ़ रहा है, क्या खेल रहा है और किस वातावरण में रह रहा है। तो इसे हम कहते हैं कंटिन्यूस एंड कम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन कहते हैं। और अब अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है हमारे पास Placement Evaluation. इसके अंदर क्या होता क्या होता है दोस्तों, इस तरह का मूल्यांकन तब किया जाता है जब किसी बच्चे का किसी स्कूल में एडमिशन होता है। उस समय टीचर यह देखने की कोशिश करता है कि बच्चे को कितनी नॉलेज है और इसे कौन सी क्लास में एडमिशन देना चाहिए। अब देखिए जब हम अपने बच्चे को किसी बड़े स्कूल में लेके जाते हैं तो वो स्कूल वाला बिल्कुल सीधा एडमिशन नहीं करता, वो पहले अपने बच्चे का टेस्ट लेता है और देखता है कि इसको कितनी नॉलेज है। हो सकता है हमारा बच्चा पहले फोर्थ क्लास में हो, लेकिन अगला जो स्कूल है वो टेस्ट लेगा तो हो सकता है वो थर्ड क्लास में अपने बच्चे को डाल दे उसकी नॉलेज के अनुसार। तो इसे हम क्या कहते हैं, Placement Evaluation कहते हैं। और आगे हम देखते हैं कि Formative Evaluation, इसके अंदर क्या होता है, इस तरह का मूल्यांकन समय समय पर किया जाता है। सबसे पहली बात इसको क्या है, समय समय पर किया जाता है ताकि ये हमें यह पता चल सके कि बच्चे में कितना इम्प्रूवमेंट आया है। जैसे कि स्कूल में हर महीने बच्चे का टेस्ट लिया जाता है, इसे हम इंटरनल इवैल्यूएशन भी कहते हैं, ठीक है। यानी कि इसके अंदर क्या करते हैं, हम बच्चे का समय समय पर टेस्ट लेते हैं, जैसे हर हफ्ते ले लिया, हर महीने ले लिया, और देखते हैं कि बच्चे में क्या इम्प्रूवमेंट आया। और इसको इंटरनल इवैल्यूएशन भी कहते हैं। ये आपको चीज़ ध्यान में रखनी ज़रूरी है, इंटरनल इवैल्यूएशन।
और आगे आता है दोस्तों हमारे पास Diagnostic Evaluation. इसके अंदर क्या होता है, इसमें हम बच्चे की वीकनेस और गुडनेस को देखते हैं कि बच्चे में क्या कमियां हैं और क्या अच्छाई है। अगर बच्चे में वीकनेस पाई जाती है, यानी कि कोई हमें कमज़ोरी पाई जाती है, तो उसको इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश की जाती है। और अगर कोई बच्चा होनहार है, बहुत अच्छा है, क्रिएटिव बंदा है, तो उसकी जो स्किल है उसको एडवांस लेवल पे ले जाने की कोशिश की जाती है। और आगे देखते हैं आगे क्या है दोस्तों हमारे पास। आगे है हमारे पास Summative Evaluation. इसके अंदर क्या करते हैं दोस्तों, इस तरह का मूल्यांकन हमारी क्लास और कोर्स के बिल्कुल लास्ट में किया जाता है, ठीक है। यानी कि जैसे हम ईयरली एग्जाम लेते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि बच्चे के कितने मार्क्स आए हैं। जैसे कि हमारा क्लास के अंत में एग्ज़ाम होता है, इसमें यह पता लगाने का प्रयास किया जाता है कि बच्चे ने पूरे साल में क्या सीखा है। इस दौरान बच्चे को अंक, ग्रेड और सर्टिफिकेट दिए जाते हैं। और इसको क्या कहते हैं दोस्तों, इसको हम एक्सटर्नल इवैल्यूएशन कहते हैं। ये दोनों चीज़ें आपको याद होना चाहिए कि इंटरनल इवैल्यूएशन किसे कहते हैं और एक्सटर्नल किसे कहते हैं। इंटरनल मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ ताकि आपको याद रह जाए। इंटरनल कहते हैं हम Formative Evaluation, यानी कि जो समय समय पर किया जाता है। इसको फॉर्मेटिव को इस तरह से भी समझ सकते हैं कि फॉर्मेटिव यानी कि फोर, यानी कि साल में चार बार जो टेस्ट लिया जाए, ठीक है, समय समय पर लिया जाए। और सुमेटिव को समझने की कोशिश करें तो सुमेटिव मतलब समरी, यानी कि लास्ट में जब जैसे कि हम कोई लेसन पढ़ते तो लास्ट में हम समरी देते, तो इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं। दोस्तों अगला आता है हमारे पास क्राइटेरियन रेफरेंस इवैल्यूएशन। इसके अंदर क्या होता है इसको भी हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, इसमें बच्चे का मूल्यांकन करने के लिए पहले से ही कुछ ग्रेड, अंक, पोजीशन या किसी अन्य तरह का क्राइटेरिया निर्धारित कर दिया जाता है। जैसे कि हम मान के चलते कि पहले ही बच्चे को कह दिया जाता है कि जिस बच्चे के पचास नंबर से ज़्यादा आएंगे वो एक्सीलेंट माना जाएगा और जिस बच्चे के पैंतीस नंबर से कम नंबर आएंगे वो फेल माना जाएगा। यानी कि पहले से ही हम एक क्राइटेरिया निर्धारित कर देते हैं, भाई इतने आने पे ये होगा, तो उसे हम क्या कहते हैं, क्राइटेरिया रेफरेंस इवैल्यूएशन कहते हैं। अब देखिए, जैसे इस तरीके के आपको देखे होंगे कि फिर फॉर इंस्टेंस नब्बे परसेंट एंड अबो, यानी कि जिसके नब्बे परसेंट या उससे ज़्यादा नंबर आते तो उसे ए ग्रेड दिया जाएगा, अस्सी से नवासी के बीच में आएगा उसको बी ग्रेड दिया जाएगा। यानी कि इस तरीके से हम पहले से ही डिसाइड कर देते हैं कि जिस बच्चे के इस एरिया से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक नंबर आएंगे उसको ए ग्रेड, बी ग्रेड ये दी जाएगी। यानी कि उससे पहले ही बच्चा अलर्ट हो जाता है कि मेरे को इतने नंबर लेने हैं अगर मेरे को इस ग्रेड के अंदर आना है तो। तो इसे हम क्या कहते हैं, क्राइटेरियन रेफरेंस इवैल्यूएशन कहते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, इसके ज़रिए हमें यह पता चल जाता है कि बच्चे का लेवल कहाँ तक का है और इसमें किसी बच्चे का किसी दूसरे बच्चे के साथ कंपेयर नहीं किया जाता। ये ध्यान में रखने वाली बात है दोस्तों। इसमें हम किसी बच्चे का किसी दूसरे बच्चे के साथ कंपेयर नहीं करते, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कंपेयर की बात अभी मैं बताऊंगा क्यों हम कर रहे हैं। अब देखिए नॉन रेफरेंस्ड इवैल्यूएशन, अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, Non reference measurement are design to compare student performance according to relative position in some knowledge group. अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर हम किसी बच्चे की परफॉर्मेंस को दूसरे बच्चे की परफॉर्मेंस के साथ कंपैरिजन किया जाता है और देखते हैं कि, कि, कि किसने अच्छे ग्रेड प्राप्त किए हैं। इसके अंदर क्या करते हैं दोस्तों, इसके अंदर हम एक ग्रुप का दूसरे ग्रुप के साथ या एक स्टूडेंट का दूसरे स्टूडेंट के साथ कंपेयर करके देखते हैं कि कौन सा बच्चा ज़्यादा परफॉर्म कर रहा है। जैसे कि हमारे जो स्कूल है उसके अंदर कंपटीशन एग्ज़ाम होते हैं तो उसके अंदर ग्रुप बना दिए जाते हैं, टीम ए टीम बी, उन दोनों के अंदर कंपटीशन करवाया जाता है और हम देखा जाता है कि किसके परफॉर्मेंस है वो सबसे बेटर है। तो अब यहाँ पे बात आ गई ना दोस्तों कि जो ऊपर वाली थी हमारे क्राइटेरिया रेफरेंस इवैल्यूएशन थी, इसके अंदर क्या करते हैं कि इसके अंदर हम किसी बच्चे का दूसरे बच्चे के साथ कंपेयर नहीं करते, और लेकिन जो नॉन रेफरेंस्ड इवैल्यूएशन है इसके अंदर हम कंपेयर करते हैं एक बच्चे का दूसरे बच्चे के साथ। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अब देखिए आगे आता है दोस्तों हमारे पास C B C S, choice based credit system. इसके अंदर क्या होता है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है चॉइस बेस्ड, यानी कि इसके अंदर हमारे पास चॉइस होती है, हमारे खुद चॉइस होती है कि हम कौन सा भी कोर्स सेलेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए इसके अंदर हम समझने की कोशिश करते हैं कि University Grant Commission has come with the choice based credit system program in which the student have a choice to choose from the pre-subscribed course which are referred as core, elective or minor or soft skill course। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, इसके अंदर यूजीसी ने एक ऐसा सिस्टम लॉन्च किया है जिसके अंदर बच्चा अपने हिसाब से जो प्रोग्राम है वो सिलेक्ट कर सकता है। अब देखिए इसका एक मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा उदाहरण दूंगा, उससे आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाए। जैसे कि जो लोग इग्नू से अपना कोर्स कर रहे हैं तो उनको पूरी छूट होती है कि वो अपनी, जैसे बत्तीस ग्रेड होती है एक ईयर के अंदर, बत्तीस ग्रेड होती है मोस्टली जो प्रोग्राम होते हैं उनके अंदर, तो उनको पूरी छूट होती है कि वो चार क्रेडिट भी ले सकते हैं, चार चार करके आठ सब्जेक्ट भी ले सकते हैं, या फिर आठ आठ करके चार भी ले सकते हैं। तो उनको पूरी छूट होती है कि वो अपने हिसाब से क्रेडिट सिस्टम चुन सकते हैं। ठीक है, और इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखने वाली है कि this shift is focus from teacher centre to student centric education, यानी कि इसके अंदर क्या करते हैं कि जो पहले शिक्षक केंद्रित शिक्षा थी उसको हटा के अब स्टूडेंट केंद्रित कर दिया गया है। यानी कि अब स्टूडेंट की पूरी इच्छा है, स्टूडेंट अपने अनुसार जो भी चीज़ है वो सिलेक्ट कर सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये क्वेश्चन में पहले आ चुकी है। और इस प्रोग्राम में हम बच्चे की, विद्यार्थियों की अपनी इच्छा के अनुसार कोर्स चुनने की आज़ादी होती है। यह शिक्षक केंद्रित केंद्रित से छात्र केंद्रित शिक्षा पर ध्यान देता है। ठीक है, तो ये इसके अंदर मून तो ये इसके अंदर मुख्य रूप से बातें होती है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टाइप ऑफ Evaluation System. और अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी बात समझ में नहीं आई है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ फॉर्म में ये नोट्स लेना तो आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे से स्टडी करवा रहे हैं। दिसंबर तक हम आपको बहुत अच्छे से स्टडी करवाएंगे, जिसके अंदर हम आपको डेली दो वीडियो देंगे और पीडीएफ स्टडी नोट्स देंगे, ओल्ड पेपर देंगे। दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक जो पेपर आए उनको सेपरेट टॉपिक वाइज हमने अलग किया है। तो अगर किसी को वो पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो वो कर सकते हैं, लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।